हेलो एवरीवन, तो जैसा कि आप लोग काफ़ी कमेंट्स कर रहे थे कि भारत के प्रमुख युद्ध अभ्यास जो है अलग अलग देशों के साथ अलग अलग समय पर युद्ध अभ्यास होता है, तो उस पर एक पार्टिकुलर वीडियो बनाया जाए। तो मैंने सोचा कि चलो ये टॉपिक एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट भी है और एक जगह सब कुछ इकट्ठा भी है, तो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर देता हूँ। इससे पहले मैंने नोट्स आपको प्रोवाइड कराया हुआ है, तो जो लोग हमारे कोर्स में हैं तो उनको तो ये चीज़ पता ही है कि कौन सा अभ्यास किसके साथ होता है। उस नोट्स में मैंने अच्छे तरीके से मेंशन किया हुआ है, लेकिन टाइम टू टाइम रिवीजन करना भी ज़रूरी है। तो ये वीडियो आप रिवीजन के पर्पज़ से देखिए और आराम से जो भी चीज़ यहाँ पे बताई जाएगी उनको याद रख लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, एक तरफ युद्ध अभ्यास का नाम और दूसरा तरफ सम्मिलित राष्ट्र हैं कि कौन-कौन से देश इसमें शामिल होते हैं। तो सबसे पहला आता है nomadic elephant. Nomadic elephant Bharat और मंगोलिया के बीच होता है। भारत और मंगोलिया के बीच होने वाला जो युद्ध अभ्यास है इसे नोमेडिक एलिफेंट के नाम से जाना जाता है। अल नगा के बारे में जानें तो अल नगा भारत और ओमान के साथ होता है। अल नगा नाम से थोड़ा सा लग रहा है कि आप इसको आसानी से याद रख सकते हैं। नगा ओमान, नगा ओमान, ठीक है। अल नगा जो है वो भारत और ओमान के साथ। नेक्स्ट आता है कि पूर्वी पुल या ईस्टर्न ब्रिज। पूर्वी पुल या ईस्टर्न ब्रिज जो है भारत और ओमान के साथ ही होता है, भारत और ओमान के साथ। नसीम अल बहर, ये तीनों के तीनों आप नाम थोड़ा सा याद रख लो क्योंकि ये तीनों आपका होता है भारत और ओमान के साथ। तो एक बार चलिए आराम से देख लेते हैं। ज़्यादातर इस पर पूछा जाता है अल नगा और नसीम अल बहर, ये दोनों के दोनों बार बार पूछा जाता है, तो दोनों याद रखिएगा भारत और ओमान के बीच, और साथ ही साथ ईस्टर्न ब्रिज भारत और ओमान के बीच। क्लियर। गरुड़ शक्ति याद रखना है भारत और इंडोनेशिया के बीच, इंडोनेशिया के बीच गरुड़ शक्ति होता है, राइट। इंडो इंडो कॉर्पेट, तो ये देखिए एक बैठक होता है, युद्धाभ्यास तो नहीं है, एक तरह का बैठक होता है इंडो इंडो कॉर्पेट इंडोनेशिया के बीच। समुद्र शक्ति भारत और इंडोनेशिया, यानी कि गरुड़ शक्ति और समुद्र शक्ति दोनों भारत और इंडोनेशिया के बीच होता है। सिर्फ और सिर्फ शक्ति कहे तो भारत और फ्रांस के बीच, शक्ति युद्धाभ्यास भारत और फ्रांस के बीच। वरुण ध्यान रखना है, वरुण कहा जाए तो भारत और फ्रांस के बीच। गरुड़ शक्ति जो होता है भारत और इंडोनेशिया के बीच होता है। सिर्फ और सिर्फ शक्ति कहे तो भारत और फ्रांस के बीच। वरुण कहा जाए तो भारत और फ्रांस के बीच। मित्र शक्ति जो होता है वो भारत और श्रीलंका के बीच। तो शक्ति भारत और फ्रांस और मित्र शक्ति जो होता है भारत और श्रीलंका के बीच, राइट। मित्र हमेशा नज़दीक वाले होते हैं, तो यहाँ पे थोड़ा सा जब मित्र लग गया तो आप देख लेना कि ये नज़दीक वाला देश होगा भारत और श्रीलंका। श्रीलेक्स के बारे में तो पता ही है, श्रीनेक्स नाम में ही छिपा रहता है ये आपका, एस एल आई जो है आपका ये हो जाता है, सिर्फ एस एल जो है श्रीलंका और I N I N जो होता है वो इंडिया को रिप्रेजेंट करता है, यानी S L I N exercise, Sri Lanka India exercise, Bharat और श्रीलंका।
वर, व्रज प्रहार जो है, व्रज प्रहार भारत और अमेरिका के बीच युद्ध अभ्यास नाम से होता है, भारत और अमेरिका के बीच। कोप इंडिया होता है भारत और अमेरिका के बीच, ये तीन अमेरिका के साथ होने वाला युद्ध अभ्यास है। इसके बाद आप देखेंगे संप्रीति जो होता है, संप्रीति और बोंगो सागर, ये दोनों के दोनों भारत और बांग्लादेश के बीच होता है। संप्रीति और बोंगो सागर भारत और बांग्लादेश के बीच। सूर्य किरण नेपाल के साथ होता है, सूर्य किरण नेपाल के साथ। हैंड इन हैंड ये चीन के साथ बैठक के रूप में, हैंड इन हैंड चीन के साथ, भारत और चीन। ऑस्ट्रा हिंद, ऑस्ट्रा हिंद, ऑस्ट्रा मतलब ऑस्ट्रेलिया हो गया और हिंद मतलब भारत, ऑस्ट्रेलिया और भारत। और ऑसीडेक्स ध्यान रखेंगे, ऑसीडेक्स भी भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच ही होता है। नेक्स्ट आता है सिम्बेक्स, जैसे हमने स्लिनेक्स देखा था उसी तरह से सिम्बेक्स आप ध्यान रखेंगे भारत और श्रीलंका, सिंगापुर, सिम्बेक्स भारत और सिंगापुर, जबकि स्लिनेक्स था भारत और श्रीलंका। नेक्स्ट आता है जिमेक्स, जिमेक्स जो होता है भारत और जापान के बीच, और ये कई बार पूछा गया पेपर में, अच्छे से याद रखेंगे। धर्म गार्जियन जो होता है, धर्म गार्जियन ये भी भारत और जापान के बीच होता है, धर्म गार्जियन। अब इसमें जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसे स्न्यू मैत्री जो होता है ये भारत और जापान के बीच, धर्म गार्जियन आपने देखा, ऊपर में हमने जिमेक्स देखा था, ये तीनों भारत और जापान के साथ होता है। श्याम भारत देखा जाए तो श्याम भारत भारत और थाईलैंड के साथ, इंडो थाई कॉर्पेट थाईलैंड के साथ, मैत्री अभ्यास जो होता है भारत और थाईलैंड के साथ। देखिए मैत्री शक्ति जो है, मैत्री शक्ति ये श्री, श्रीलंका के साथ हमने देखा था, जबकि मैत्री अभ्यास कहा जाए तो ये फिर थाईलैंड के साथ हो जाएगा, राइट। अयुत्या जो होता है, अयुत्या ये भारत और थाईलैंड के बीच ही होता है, अयुत्या। नेक्स्ट पॉइंट आता है काजिंद, ठीक है, प्रबल दोस्तिक या फिर काजिंद काजाकिस्तान के साथ। खंजर जो अभ्यास है ये भारत और किर्गिस्तान के बीच होता है, Kyrgyzstan. I M B I X, I M B I X तो ये भारत और म्यांमार के साथ, भारत और म्यांमार के साथ I M B X, इम्बैक्स कह सकते हो आप। I M C O R, I M C O R जो है ये भी आपका म्यांमार के साथ। इक्वेरिन अभ्यास याद रखिएगा मालदीव के साथ होता है, भारत और मालदीव के बीच इक्वेरिन अभ्यास होता है। साथ ही साथ एकाथा भी मालदीव के बीच होता है, यानी इक्वेरिन और एकाथा ये भारत और मालदीव के साथ होने वाला युद्ध अभ्यास है। इसका हम एमसीक्यू भी प्रोवाइड करा देंगे और ये पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर हम डाल देंगे, टेलीग्राम से आप देखने ला रिवीजन करते रहने लीजिएगा, ये टेलीग्राम पर आपको पीडीएफ मिल जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट आता है कि कोंकण शक्ति जो है वो भारत और ब्रिटेन के बीच, भारत और ब्रिटेन के बीच कोंकण। वरुण जो था वो फ्रांस के साथ होता है और कोंकण शक्ति जो होता है वो ब्रिटेन के साथ। सूर्य किरण जो होता है नेपाल के साथ होता है। अजय वॉरियर, अजय वॉरियर भी ब्रिटेन के साथ ही होता है। इंद्रधनुष ध्यान रखिएगा ब्रिटेन के साथ, जबकि सूर्य किरण नेपाल के साथ। इंद्र जो होता है भारत और रूस के बीच होता है। इंद्रधनुष ध्यान रखिएगा ब्रिटेन, जबकि सिर्फ और सिर्फ इंद्र होता है वो रूस के साथ, ठीक है। लामित्य होता है सेशेल्स के साथ, लामित्य भारत और सेशेल्स के बीच होने वाला युद्ध अभ्यास है, लामित्य। बीमबैक्स, विनबैक्स जो होता है वियतनाम के साथ, विनबैक्स वियतनाम। और दस्तलिक जो होता है वो उज्बेकिस्तान के बीच, दस्तलिक उज्बेकिस्तान के साथ होता है। हरिमाऊ शक्ति याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है हरिमाऊ शक्ति भारत और मलेशिया के बीच, हरिमाऊ शक्ति भारत और मलेशिया के बीच। तो कुल मिलाकर जो भी महत्वपूर्ण थे, जो भी इंपॉर्टेंट है, बार बार पेपर में जो रिपीट होता रहता है वो हमने यहाँ पे डिस्कस कर लिया है। तो आप इनको अच्छे से याद रखिएगा, क्योंकि जब भी पूछा जाता है पेपर में तो इसी में से आपको मिलान करने को हो सकता है या फिर डायरेक्ट क्वेश्चंस पूछेगा। अगर आप एमसीक्यू के लिए एग्री करेंगे तो हम एमसीक्यू भी आपको प्रोवाइड करा देंगे, ताकि आप बीच में रिवीजन एक बार कर लेना। अभी फ़िलहाल आप सभी के थ्योरीज देखिए, बाद में हम जब एग्ज़ाम और नज़दीक आ जाएगा तब हम उसका एमसीक्यू, हर टॉपिक का एमसीक्यू आपके साथ शेयर करेंगे, ताकि आप रिवीजन भी करते चलें। ठीक है, वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक एंड शेयर कर देना। चैनल पर पहली बार है सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लीजिए। हम मिलते हैं आपके साथ इसी प्रकार के नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thanks for watching, keep watching, keep learning, have a good day.